वे इसके वशिभूत नहीं होना चाहते, बार-बार लगातार वही चीजे होती रहती हैं। ज्यादतर लोगों को इसका एसास तक नहीं होता। ये एक जीवनकाल से दूसरे जीवनकाल तक नहीं है, वो भी है। पर इसी जीवन में आपको इसे लोगों के सामने सुविकार नहीं करना है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इमानदारी से इसकी ओर देखें। नमस्कारम सत्कुरू, ब्रह्मचर्य के मार्ग में क्या-क्या शामिल है? मुझे कैसे पता चले कि मैं इसके काबिल हूँ या नहीं? भ्रह्मचर्य का मतलब है, मंद हवा की तरह होना। मतलब आप किसी चीज से जकरते नहीं। ये हर जगा बह रही है, हमें नहीं पता कि ये अभी ये कहां से आ रही है। ये अभी-अभी सागर को पार करके आई है, ये यहां है, और ये बस बहती रहती है। भ्रह्मचर्य का मतलब है, बस जीवन के रूप में होना, उस तरह जीना जैसे आप पैदा हुए थे। अकेले, अगर आपकी मा को जुड़वा बच्चे हुए, तो भी आप अकेले ही जन में थे। दिवेता के साथ बहुत नजदी की संपर्क में, बस उसी तरह जीने के लिए, भ्रह्मचर्य कोई महान कदम नहीं है, ये तो बस जीवन के रूप में बने रहना है, शादी एक बड़ा कदम है। आप कुछ बहुत बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, कम से कम लोग ऐसा मानते हैं। आपने जीवन को वैसे ही होने दिया जैसे रचियता ने आपको बनाया था, आपने उस से कुछ अलग नहीं बनाया। ब्रह्मन या स्रिष्टा की मार्ग पर होना उसके तरीके से होना आपके तरीके से नहीं आप ये सोच कर शादी करते हैं कि ये आपके तरीके से होगा पर ये किसी और के तरीके से होता है तो ब्रह्मचरिय का मतलब है बस उसका तरीका जिस तरह उसने आपको बनाया बस वैसे रहना कोई कदम नहीं, अगर आप कुछ नहीं करते तो आप एक भ्रहमचारी है लेकिन साधना है, दूसरे अनुशासन है, उनके बारे में क्या ये सब आपको उस तरह रहने में साहता करने के लिए है क्यूंकि एक बार जब आप इस धर्ती से सामगरी उठा लेते हैं जब आप इस धर्ती से पदार्थ उठा लेते हैं तो इस धर्ती के गुण आप में प्रवेश कर जाते हैं और आप पर शासन करने की कोशिश करते हैं ऐसा होने पर धर्ती का एक बुनियादी गुण जो आप में आ जाता है उसे जड़ता कहा जाता है तो परमात्मा के मार्ग पर होने का मतलब है धर्ती के तरीकों में नहीं पढ़ना एक चीज है जड़ता, दूसरी चीज है एक मजबूरी भरी गतिविधी अगर आप इस धर्ती का एक टुकड़ा उठाते हैं तो आप धर्ती जैसे बन जाते हैं यह आपको चक्रों में भसाने की कोशिश करती है इस भ्रह्मान में जिस भी चीज को आप भौतिक कहते हैं उस सभी का आधार चक्रिय गति है क्योंकि भौतिकता सिर्फ तभी मौजूद हो सकती है जब वो चक्रिय हो भ्रह्मचरिय का मतलब है आप चक्रिय गति के वश में नहीं होना चाहते क्योंकि एक भ्रह्मचारी जान गया है कि दुनिया उनके बिना चल सकती है वो अब वापस नहीं जाना चाहता देखिए चक्र का मतलब है अगर आप एक गोल घेरे में चलते हैं चाहे घेरा कितना भी बड़ा हो आप वापस वहीं आ जाते हैं है न, भले ही आपको न्योता न दिया गया हो आया न जब एक बार आप गोल मार्ग पर चलते हैं तो आप वापस आ ही जाएंगे हम नहीं जानते कि लोग आपको चाहते हैं या नहीं दुनिया आपको चाहती है या नहीं पर आप हर हाल में वापस आएंगे क्योंकि आप एक चक्कर पर है तो जो लोग जान गए हैं कि उनकी वास्तव में यहां जरूरत नहीं है वे एक सीधे मार्ग पर चलना चाहते हैं दिविता के मार्ग पर ग्रहूं के मार्ग पर नहीं तो यह देखना कि आप धर्ती के तरीकों से वशिभूत नहों क्यूंकि अगर आप इससे पहचान जोड़े हुए हैं तो आप सिर्फ धर्ती का एक टुकड़ा है वो सब कुछ जो आप के पास है इस धर्ती से उधार लिया गया है और यह भीतर से आप पर राज करेगा तो व्यक्ति एक प्राकृतिक प्रक्रिया के बजाए एक मार्ग, एक अनुशासन, भ्रहमचरिय को अपनाता है ताकि वे जीवन की चक्रिय गती में न पड़े वे इसके वशिभूत नहीं होना चाहते बार-बार लगातार वही चीज़े होती रहती हैं तो इसमें क्या शामिल है? अगर आप बहुत जागरुक हैं, तो इसमें कुछ भी शामिल नहीं है बहुत सरल है आप हर सुबह ऐसे उठते हैं जैसे आपका जन्म हुआ हूँ आप सोने ऐसे जाते हैं जैसे आप मर जाएंगे उसके बीच में जो भी सब के लिए उप्योगी हो आप को करते हैं क्यूंकि आप अब भी उस थान पर नहीं पहुचे हैं जहां आप बिना किसी गतिविधी के रह सकें आपको कुछ न कुछ करना पड़ता है आइडिया ये है कि वो काम कभी भी आपके बारे में नहीं होना चाहिए क्यूंकि अगर गतिविधी आपके बारे में होगी तो आप उल्झनों में पढ़ते चले जाएंगे तो आप लगातार ऐसे काम करते हैं जो आपके बारे में नहीं होते आप इतनी गतिविधी करते हैं कि जब आप सोने जाएं तो आपके पास एक पल भी ना हो, आप मृतक की तरह धेर हो जाएं। जब आप उठें, पक्षियों से पहले व्यस्त हो जाएं। बागी सब कुछ कृपा संभाल लेगी। आपको बहुत ज़ादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। क्यूंकि एक भरमचारी बनाने के लिए हम एक निश्चित मात्रा में उर्जा का निवेश करते हैं। दरसल ये ज़रूरी नहीं होना चाहिए। अगर वे बस कुछ नहीं करते तो वे वहाँ होंगे। पर धर्ती के तरीके भीतर से राज करते हैं क्यूंकि आखिरकार आप अपने शरीर को नीचे नहीं रख सकते। इसकी यादाश्ट है, इसका बहुत बड़ा कार्मिक धेर है, इसलिए इसमें प्रवृत्तियां हैं। इन प्रवृत्तियों से परे जाना, जो आपके होने के प्रतीस स्वाभाविक नहीं है, पर ये मानो, क्यूंकि इस वाहन की प्रवृत्ति ऐसी है, मान लीजे आप एक कार चला रही हैं और उसमें थोड़ी अलाइन्मेंट की समस्या है, तब ये इस तरह चलेगी, आपको इ ये मुर जाता है, तो इसके चक्र पूरा करने में बस समय का ही सवाल है, पर क्यूंकि ये एक निश्चित समय ले रहा है, और व्यक्ति की जागरुकता कोई खास अवस्था में नहीं होती, इसलिए हर बार जब आप उसी बिंदू से गुजरते हैं, तो वो एक नए स्थान जैसा लगता है, ऐसा होगा, अगर आप दोपहर में यहां बैठते हैं, तो वही स्थान जहां बैठे हैं, अगर सूरज निकला हुआ हो, तो ये पूरा स्थान अलग लगेगा, अभी आप बैठे हैं, ये अलग दिखता है, रात को बारा बज़े आकर बैठिये, ये और अल है, क्योंकि इस धर्ती की गती में एक निश्चित गनित शामिल है, आम तोर पर आपके चक्र बारा साल से थोड़ा जादा होते हैं, आप उसी स्थान पर लोटते रहते हैं, ज्यादतर लोगों को इसका एहसास तक नहीं होता, ये एक जीवनकाल से दूसरे जीवनकाल तक न सालों में आप एक चक्र से गुजर रहे हैं, ज्यादतर लोग कभी इस ओर ध्यान तक नहीं देते, कि वही चीजें दोराई जा रही हैं, ज्यादतर लोग, 99.9% लोग ध्यान नहीं देते, बहुती कम लोग ध्यान देते हैं, कि वही स्थितियां हैं और शारिरिक और मानसिक दोनों और बाहरी स्थितियां, समान चीजे आ रही है, अगर आप थोड़े हाइपर हैं, तो ये हर छे सालों में आएगा, अगर आप थोड़े ज्यादा हाइपर हैं, तो ये हर तीन साल में आएगा, बहुत ज्यादा हाइपर तो ये अठारा महीनों में एक बार आएगा, बह अगर आपके चक्र तीन महीनों से कम हैं, तो निश्चित रूप से आप खुद के लिए और आपके आसपास सभी के लिए खतरनाक हैं. आपको पागल खाने में होना चाहिए. क्यूंकि आपके चक्र बहुत छोटे हैं, आप अस्थर हो जाते हैं. खतरनाक रूप से अस्थर. तो आपके चक्र बारा साल के हैं या तीन महीने के, अंतर केवल पागल पन के प्रतिशत का है, है न? अगर आपका चक्र तीन महीने का है, तो सभी देख सकते हैं कि आप पागल हैं. अगर आपके चक्र बारा साल के हैं तो लोग नहीं जान पाते पर आप जानते हैं अगर आप इमानदान हैं तो आपको पता है आप पागल है अगर आप खुद के साथ स्पष्ट हैं तो आपको साफ साफ पता है कि आप पागल है फर्क सिर्फ इतना है, क्योंकि समय साड़े बारा या आसपास है, इसलिए आप दुनिया को पागल बना सकते हैं, कि आप ठीक हैं अगर मैं चाहता हूँ कि आप सब इसकी ओर देखें इमांदारी से खुद की ओर देखिए, सामाजिक प्रभाव की चिंता मत कीजिए, आपको इसे किसी के सामने स्विकार नहीं करना ठीक है, अपने भीतर, क्या आप काफी कुछ पागल नहीं है कुछ कहने की जरूरत नहीं है आपको इसे लोगों के सामने स्विकार करने की जरूरत नहीं है लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इमानदारी से इसकी ओर देखें अगर आप खुद को लेकर इमानदार और स्पष्ट हैं तो आपको पता है कि आप काफी दूर निकल चुके हैं अगर आपने खुद के आगे इसे स्विकार कर लिया है तो आप इसे ठीक करना चाहते हैं पर आप इतने जादा सामाजिक प्राणी हैं कि आप कैसे हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप कैसे दिखते हैं, आप के लिए बस यही माईने रखता है, तब आप जारी रख सकते हैं कई जीवन काल तक आप जारी रह सकते हैं, आप कैसे हैं, यही माईने रखता है आपका होना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो गया है ना कि ये कि कोई आपके बारे में क्या सोचता है दूसरों की राय आपके जीवन को नहीं कर रही ये आपके जीव का स्वभाव है अगर ये होता है तो आप स्वाभाविक रूप से दिविता के मार्क पर चलेंगे आप वहां होना चाहेंगे और कोई रास्ता नहीं होगा